नमस्कार साथियों, क्या हाल चाल आप सबके। साथियों, यह वीडियो व्याकरण पर आधारित है। हम वर्णों को पढ़ेंगे, खास तौर पर अल्पप्राण, महाप्राण, घोष, अघोष क्या है, इस संबंधी हमारे साथियों को बहुत सारी उलझने हैं, बहुत सारी कन्फ्यूज़न है। आज सारी उलझने क्लियर कर देंगे, लेकिन साथियों वीडियो अंत तक जरूर देखिएगा, क्योंकि वीडियो के अंत में एक छोटा सा मॉक टेस्ट भी आपका लेंगे। इसी वीडियो के आधार पर जो हम पढ़ा रहे हैं आपको, उसी के आधार पर एक मॉक टेस्ट भी होगा। वीडियो अंत तक जरूर देखिएगा, फ़ायदा तभी है जब उस मॉक टेस्ट को आप दीजिए। ठीक है साथियों, दस के दस प्रश्न का उत्तर मैं नहीं दूंगा, आप देंगे उन उत्तरों का जवाब। ठीक है, तो सभी उत्तरों का जवाब आप दीजिएगा। तो हम शुरू करते हैं साथियों। इसके अतिरिक्त आपको ये भी बता देते हैं कि दो वीडियो हमने स्वर और व्यंजनों पर खुलकर बनाई हुई है। हम वर्णों को डिटेल से नहीं समझाएंगे, बल्कि हम महाप्राण, अल्पप्राण, ठीक है, इन पर ज़्यादा बात करेंगे, लेकिन वर्णों को थोड़ा सा पढ़ेंगे। लेकिन यदि आप वर्णों को गहराई से पढ़ना चाहते हैं, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा उस वीडियो का, तो वो भी हमने वीडियो बनाई हुई है। तो अधिक समय लेते हुए चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो साथियों, अल्पप्राण, महाप्राण, घोष, अघोष पर पहुंचने से पहले हम वर्णों को जान लेते हैं, क्योंकि कहते हैं ना कि शुरुआत जानना बहुत ज़रूरी हो जाता है। वर्ण क्या है? तो भाषा की सबसे लघुत्तम इकाई कह सकते हैं। भाषा की लघुत्तम इकाई ध्वनि है। ध्वनि मतलब वर्ण या अक्षर कह सकते हैं। ध्वनि को लिखित रूप में वर्ण द्वारा प्रकट किया जाता है। वर्ण शब्दों का प्रयोग ध्वनि और ध्वनि चिन्ह के लिए किया जाता है। इस प्रकार वर्ण भाषा के मौखिक और लिखित दोनों रूपों के प्रतीक के रूप में प्रयोग किया जाता है। इसे अक्षर भी कहा जाता है। ठीक है साथियों, आगे पढ़ते हैं। आगे एक छोटी सी परिभाषा और वर्णों से ही संबंधित है ये भी। ठीक है, तो ये परिभाषा याद कर लीजिए करें, क्योंकि अक्सर एक प्रश्न आ जाता है कि कौन सा मत गलत है, कौन सा आ, कौन सी विचारधारा जो निम्नलिखित विकल्पों में है वो गलत है। तो ऐसे प्रश्न भी अक्सर पूछ ले जाते हैं साथियों, तो घबराना नहीं है, इन परिभाषाओं को अच्छी तरह से याद कर लीजिएगा। ठीक है, वर्ण या अक्षर वह छोटी से छोटी ध्वनि जिसके टुकड़े नहीं किए जा सकते या जिसको खंड खंडों में विभाजित नहीं किया जा सकता। ठीक है साथियों, तो अभी हम देवनागरी लिपि, पता है ना, हिंदी हिंदी भाषा के लिए जो लिपि प्रयोग की जाती है देवनागरी लिपि है। ठीक है, तो देवनागरी लिपि में जो वर्णमाला है उसको देख लेते हैं साथियों। तो आपको पता ही है, अ को छोड़कर प्रत्येक स्वर की अपनी एक मात्रा है। ठीक है, ये तो पता ही होगा आपको। तो साथियों देख लीजिए, जो आ की मात्रा है ये है, छोटी ई की, बड़ी ई की, छोटा ऊ, बड़ा ऊ, री, ऋषि वाला। तो ये ये ऋषि वाला आपने साथ साथियों कृष्ण लिखा है ना, तो कृष्ण के नीचे जो री आता है ना वो यही मात्रा है। ठीक है, तो कभी कोई पूछ ले तो बता दीजिएगा।
छोटी ए के लिए ये मात्रा है, बड़ी ए के लिए ये, छोटा औ बड़ा औ, अंग बोलता है इसको, अनुस्वार को अंग बोलते हैं। और विसर्ग मतलब ये, और विसर्ग की जो ध्वनि है वो ह की तरह निकलती है। मतलब मुंह से हम जब भी विसर्गों का प्रयोग करते हैं, जैसे कि हम शब्द बोलते हैं प्रातः, ठीक है, तो प्रातः शब्द बोला तो नीचे माफ़ करिएगा सबसे अंत में विसर्ग लग जाते हैं। तो इस जब हम प्रातः पढ़ेंगे तो अंत में ह का हम उच्चारण करते हैं, ठीक है, इस प्रकार से विसर्गों का उच्चारण होता है। ओके साथियों, तो अभी व्यंजन पढ़ लेते हैं शीघ्र अतिशीघ्र, इसको भी कंप्लीट करके हम फिर जल्दी से पहुंच जाएंगे घोष अघोष के ऊपर, ठीक है। तो व्यंजनों में तो आपको पता ही है क वर्ग में पांच व्यंजन हैं, क ख ग घ ञ, ठीक है। आगे है च छ ज झ ञ, ठीक है। तो आपको साथ ही बता देता हूँ जे जो अंग है मतलब क ख ग घ ञ, तो साथ ही आपको बता देता हूँ कि ये अनुस्वार की तरह प्रयोग होता है, आपको तो पता ही होगा। वैसे तो ये सारे के सारे जितने भी पंच अक्षर हैं, ठीक है, ये अनुस्वार मतलब अनुस्वार की जगह ही प्रयोग होता है, ठीक है साथियों, ये तो आपको पता ही होगा। हिंदी में एक रूल है, इनकी जगह आज अनुस्वार प्रयोग किया जाता है। लेकिन ये वाला जो है ना ठीक है, च छ ज य ण, तो साथ ही आपको बता देता हूँ ये चंद्र बिंदु के लिए प्रयोग होता है, ये भी आपको पता होना चाहिए, ठीक है। तो आगे साथियों ट वर्ग में इस जो क वर्ग जो है वो कंठे ध्वनि है, च ता, तालव्य है, जे मूर्धन्य ध्वनि है। मूर्धन्य वही ध्वनि जो आ, हमारे तालु और हमारे दांतों के बीच का खुरदरा भाग होता है, ठीक है साथियों। तो ट ठ ड ढ ण ड़ ड़, ठीक है, तो जे वाले मूर्धन्य ध्वनियाँ, ठीक है। आगे साथियों त वर्ग दंत ध्वनियाँ बोलते हैं इसको, ठीक है, त थ ध ध न। तो आगे ओष्ठ्य ध्वनियाँ बोलते हैं इसको, प फ भ भ म। अंतस्थल ध्वनियाँ, अंतस्थल ध्वनियाँ या अंतस्थ ध्वनियाँ भी बोलते हैं इसको, य र ल व। इसका तो आपको पता ही होगा कि जब उच्चारण करते हैं तो हमारे मुख विवर का कोई भी अंग जो है अच्छी प्रकार से एक दूसरे के साथ स्पर्श नहीं करता, इसलिए इसको अंतस्थ ध्वनियाँ भी बोला जाता है। ऊष्म व्यंजन या ऊष्म वर्ग व्यंजन, तो इसको क्या बोलते हैं, ऊष्मीय वर्ग, ठीक है, श स स ह, तो क्या है ये, ये ऊष्मीय व्यंजन बोला जाता है। जब भी इसका उच्चारण करते हैं तो मुंह से है गर्म हवा निकलती है। संयुक्त वर्ग आ गया आगे, तो इसको तो आपको पता ही होगा, दो या दो से अधिक वर्णों से मेल से बने व्यंजन है जी। तो अभी व्यंजनों का वर्गीकरण साथियों इसको भी जल्दी से पढ़ लेते हैं, ठीक है। व्यंजनों का वर्गीकरण जो किया गया है हिंदी में वो दो प्रकार से है, दो भागों में विभाजित है, स्थान के आधार पर, दूसरा है प्रयत्न के आधार पर। तो स्थान के आधार पर जो व्यंजन है वो देख लेते हैं।
उसमें किस प्रकार के व्यंजन आते हैं? तो उसमें कंठ, तालु, मूर्धा, ठीक है, कंठ, तालु, मूर्धा, दंत और ओष्ठ्य आदि सभी आ जाते हैं। जो वर्ण मुख के किसी भाग से बोला जाता है वही उस वर्ण का उच्चारण स्थान कहलाता है। ठीक है साथियों, पता ही है कंठ से कौन से क वर्ग बोला जाता है। ठीक है, तो इस प्रकार से स्थान के आधार पर वर्गीकरण होता है व्यंजनों का, और प्रयत्न के आधार पर भी वर्गीकरण होता है। ठीक है साथियों, तो याद रखिएगा मैं जो भी पढ़ा रहा हूँ। तो प्रयत्न के आधार पर जो वर्गीकरण है उसको देख लेते हैं। व्यंजन ध्वनियों के उच्चारण में श्वास का कंपन, श्वास की मात्रा तथा जिह्वा आदि के अवयवों द्वारा श्वास के अवरोधों की प्रक्रिया का नाम प्रयत्न है। तो साथियों आपको बता देते हैं प्रयत्न के आधार पर पहले क्या था, स्थान के आधार पर जो व्यंजन है जैसे कि कंठ है, तालव्य है, मूर्धन्य है, दंत है, ठीक है। लेकिन प्रयत्न के आधार पर जो ध्वनियाँ आती हैं, प्रयत्न के आधार पर जो व्यंजन ध्वनियाँ हैं वो कौन कौन सी हैं, तो साथियों ये पता होना चाहिए आपको। एक तो हो गया श्वास के आधार पर, दूसरा एक माफ़ करिए एक कंपन के आधार पर, दूसरा श्वास की मात्रा के आधार पर, ठीक है, ये पता होना चाहिए आप लोगों को। तो पहला ये जो अल्प प्राण आता है, महाप्राण आता है ना साथियों, तो ये श्वास की मात्रा के आधार पर जो भेद है उसके अंदर आते हैं, ठीक है। तो प्रयत्न के आधार पर जितने भी आगे पॉइंट बनते हैं ना, अल्पप्राण, महाप्राण, घोष, अघोष, ये सारे के सारे जो व्यंजन है साथियों वो प्रयत्न के आधार पर वर्गीकरण में आते हैं। ये परीक्षाओं में अक्सर पूछा गया है, याद कर लीजिए, मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज बता रहा हूँ साथियों मैं, ठीक है। तो जो अल्पप्राण है, महाप्राण है, घोष, अघोष, ये सारे के सारे जितने भी व्यंजन हैं वो प्रयत्न के आधार पर जो वर्गीकरण है व्यंजनों का उसमें आते हैं, ठीक है। एक बात ऊपर बता देता हूँ, अभी हमने जो पढ़ी कि स्थान के आधार पर कौन से व्यंजन आते हैं, जो कंठ, तालु, मूर्धा, दंत और ओष्ठ्य व्यंजन हैं वो स्थान के आधार पर आते हैं, ठीक है साथियों। स्थान के आधार पर जो वर्गीकरण है व्यंजनों का, दूसरा वर्गीकरण है प्रयत्न के आधार पर। तो साथियों जो याद कर लीजिए, प्रयत्न के आधार पर जो वर्गीकरण है उसमें अल्पप्राण, महाप्राण, ठीक है, और घोष अघोष सभी आ जाते हैं। तो साथियों इसको पढ़ लेते हैं, क्या बोला जा रहा है कि श्वास, श्वास क्या है, प्राण वायु, जो हमारे मुख से वायु बाहर निकलती है उसी को श्वास बोलते हैं। श्वास की मात्रा के आधार पर वर्णभेद। प्राण का अर्थ क्या है, वायु। व्यंजनों के उच्चारण करते समय बा-, बाहर आने वाली श्वास वायु की मात्रा के आधार पर व्यंजनों के दो भेद हैं, कौन कौन से, अल्पप्राण और महाप्राण। याद कर लीजिए, जो हम सांस छोड़ रहे हैं ना, वायु बाहर छोड़ रहे हैं, इसी के आधार पर व्यंजनों के दो भेद हैं, याद कर लीजिएगा साथियों। जो हम श्वास छोड़ रहे हैं अभी, ठीक है, वायु में है ना बाहर फेंक रहा हूँ मुख के द्वारा, तो इसी को ही अल्पप्राण और महाप्राण, अर्थात इसी को ही श्वास वायु की मात्रा के आधार पर वर्ण भेद में बांटा गया है, इसी को अल्पप्राण और महाप्राण कहा जाता है, ठीक है। अभी अल्पप्राण की परिभाषा क्या है साथियों, इसको देख लेते हैं। अल्प प्राण की परिभाषा साथियों लिख लीजिए, रट डालिए, कभी नहीं भूलनी है, ठीक है। जिन वर्णों के उच्चारण में वायु की सामान्य मात्रा रहती है, क्या कहा जा रहा है कि जिन वर्णों के उच्चारण में वायु की सामान्य मतलब एक जैसी मात्रा रहती है, ना तो अधिक निकलती है ना कम निकलती है, एक किस्म से थोड़ी कम ही निकलती है, ठीक है। जिन वर्णों के उच्चारण में वायु की सामान्य मात्रा रहती है और हकार जैसी ध्वनि बहुत ही कम निकलती है, जब बहुत ही कम होती है, वे अल्पप्राण कहते हैं, या उन्हें अल्पप्राण कहते हैं। अभी साथियों आप सोच रहे होंगे हकार क्या है। हकार साथियों, हकार जैसी ध्वनि बहुत कम निकलती है अल्पप्राण में। अभी हकार, अभी एक वर्ण मैं व्यंजन बोलूँगा ख, ठीक है, ये ख मैंने लिख दिया। अभी जब इसका उच्चारण करूँगा ना मैं ख, तो इसमें जब मैंने ख का उच्चारण किया तो आपको थोड़ा सा अंत में इसका उच्चारण जब मैंने बंद किया तो आपको लगा होगा कि थोड़ा ह जैसा, ह ह जैसे हम बोलते हैं ना, उसका उच्चारण भी साथ में हुआ। तो यही है हकार जैसी ध्वनि इसमें कम होती है। ख हो जाए, फिर आगे घ लिखे हम जब घड़ी वाला, इसका भी जब हम उच्चारण करते हैं तो इसमें ह की मात्रा जो है ज़्यादा है। और ख घ दूसरा और चौथा जो व्यंजन होता है वो हमेशा ही महाप्राण में आता है, अल्पप्राण में नहीं आता है। इसलिए यही कहा गया है साथियों अल्पप्राण की परिभाषा में कि जिन वर्णों के उच्चारण में वायु की सामान्य मात्रा रहती है और हकार, हकार अभी मतलब ह, ठीक है, हकार जैसी ध्वनि बहुत कम होती है, वे अल्पप्राण कहते हैं। अभी साथियों देखिए उदाहरण के रूप में जहाँ क है, क, तो क में ह जैसी ध्वनि तो कोई आ ही नहीं रही। यदि हम ख बोलें तो उसमें ह थोड़ा सा जो है उसकी मात्रा जो है झलकती है, मतलब ह का ह ध्वनि भी थोड़ी सी साथ में निकलती है जब हम ख का उच्चारण करते हैं। क ग इसमें कुछ नहीं है, ठीक है। अभी साथियों देखिए थोड़ा सा आगे और पढ़ लेते हैं। सरल शब्दों में अल्प प्राण की जो परिभाषा है सरल शब्दों में भी समझ लेते हैं। जिन व्यंजनों के उच्चारण से मुख से कम हवा निकलती है, मैंने पहले ही बोला जे जहाँ पर क्या लिखा है सामान्य मात्रा में वायु निकलती है मुख से, लेकिन जहाँ पर क्या है जिन व्यंजनों के उच्चारण या जिन व्यंजनों का उच्चारण, उच्चारण करते समय हमारे मुख से कम हवा निकलती है वे अल्प प्राण कहे जाते हैं, ठीक है साथियों। आगे बढ़ते हैं। प्रत्येक वर्ग, ठीक है, प्रत्येक, अभी देखो आपको तो पता ही होगा वर्गों की बात कर रहा हूँ, क वर्ग, आगे च वर्ग, ट वर्ग। अभी साथियों देखिए प्रत्येक वर्ग का पहला, ठीक है, तीसरा और पांचवा वर्ण अल्प प्राण है, ठीक है, पहला, तीसरा और पांचवा वर्ण ये अल्प प्राण है। अभी क पहला वर्ण आ गया, ठीक है, ग तीसरा, अंग जे, जे पांचवा, ठीक है, पांचवा वर्ण, आगे जहाँ पर च भी आना था, च लिखना भूल गया हूँ शायद मैं, च भी लिख लीजिए, ठीक है। च, फिर आगे तीसरा ज, फिर य, ठीक है, फिर ट, आगे ड, ण, तो समझ गए होंगे आप लोग, ये सारा लिख लीजिए आप, ठीक है। तो क्या बोल रहा हूँ मैं, पहला वर्ग, प्रत्येक वर्ग का पहला, तीसरा और पांचवा वर्ण जो है प्रत्येक वर्ग का वो अल्पप्राण में आएगा, ठीक है साथियों। अंतस्थ, आगे क्या है, अंतस्थ य र ल व, जे भी अल्पप्राण है, दो बार लिख दिया हमने, ठीक है। तो ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, बच्चे अक्सर भूल जाते हैं कि यार ये य र ल व किसको किस में लिखें, महाप्राण में लिखें या अल्पप्राण में लिखें। तो साथियों ये अल्पप्राण में आएंगे, क्योंकि जब भी हम इनका उच्चारण करते हैं तो वायु जो है सामान्य मात्रा से कम निकलती है। जब यूँ बोले कि ज़्यादा मात्रा में बाहर नहीं निकलती है हमारे मुख विवर से, जब भी हम ये अंतस्थ जी जहाँ हम कह सकते हैं य र ल व का उच्चारण करते हैं। साथियों लिख लीजिए अगर आपने नहीं लिखा है या आपको नहीं पता है, ठीक है। अभी हम पढ़ेंगे महाप्राण ध्वनियाँ। अभी ये साथियों उल्टा है, अल्पप्राण का उल्टा है भाई, ये सबसे अधिक आसान तो यही है। जिन व्यंजनों के उच्चारण में श्वास वायु अल्प प्राण की तुलना में कुछ अधिक निकलती है और ह जैसी ध्वनि होती है उन्हें महाप्राण कहते हैं। ह जैसी ध्वनि होती है, मैंने अभी समझाया पीछे ही, ठीक है। सरल शब्दों में जिन व्यंजनों के उच्चारण में अधिक वायु मुख से निकलती है वे महाप्राण कहलाते हैं। बिल्कुल सरल शब्दों में भी वही बात हो रही है। आगे साथियों पढ़ लेते हैं। प्रत्येक वर्ग का दूसरा और चौथा वर्ण तथा समस्त ऊष्म वर्ण महाप्राण है। समस्त ऊष्म वर्ण, ये भी हमने पीछे बोला था ना कि ऊष्म व्यंजन कौन से होते हैं, वही श स स ह, ठीक है साथियों। तो याद कर लीजिए, प्रत्येक ऊष्म वर्ण भी महाप्राण है, याद कर लीजिए। अंतस्थ जो है वो अंतस्थ य र ल व, वो क्या है, वो अल्पप्राण है। और ऊष्म व्यंजन जो चार हैं श स स ह जे वाले महाप्राण है, ठीक है। और दूसरा और चौथा व्यंजन जो है वो तो है ही महाप्राण, ठीक है। आगे का कहा, कहा जा रहा है भाई, आगे कहा जा रहा है कि संक्षेप में अल्पप्राण वर्णों की अपेक्षा महाप्राणों में प्राण वायु का उपयोग अधिक श्रम पूर्वक करना पड़ता है, ठीक है। महाप्राणों में अल्प, माफ करिएगा, महाप्राणों में जो प्राण वायु है, हमारा श्वास है जो बाहर निकलता है, वायु बाहर निकलती है, उसका अधिक श्रम पूर्वक उसका उपयोग करना पड़ता है महाप्राण वर्णों का, व्यंजनों का उच्चारण करते समय। तो साथियों, तो साथियों जय भी समझ में आ गया ना, ठीक है। ये समझ में आ जाना चाहिए आपको कि कौन सा महाप्राण है और कौन सा अल्पप्राण है। सबकी परिभाषा अभी मैंने करवा दी है, ठीक है साथियों। तो आपको पता होना चाहिए।
कि य र ल व ये क्या है, अल्प प्राण है, ठीक है। अल्प लिख देता हूँ यहाँ पर, ठीक है, ये अल्प प्राण है। और ऊष्म व्यंजन जो है जहाँ पर श स स ह जे वाले जो हैं ये किस में आते हैं, ये महाप्राण में आते हैं, ये महा लिख देता हूँ, ठीक है, ये महाप्राण में आ गए, ठीक है साथियों। और पहला वर्ण मतलब प्रत्येक वर्ग का पहला वर्ण जो है ये वाला प तक, ये किस में आ गया, जे अल्पप्राण में आ गया। तीसरा वर्ण, ठीक है, जे भी अल्पप्राण में आ गया। और पांचवा वर्ण जे भी अल्पप्राण में आ गया, ठीक है। लेकिन दूसरा वर्ण जो है, दूसरा प्रत्येक वर्ग वर्ग का जहाँ प वर्ग तक, ठीक है, और जे वाले दूसरा और चौथा जो है जे किस में आ गया साथियों, जे आ गया यहाँ पर महाप्राण में। तो ऐसे समझना है आपने, ठीक है। तो साथियों अभी इंपॉर्टेंट टॉपिक मैं शुरू कर रहा हूँ, घोष और अघोष व्यंजनों का, बहुत इंपॉर्टेंट है घोष और अघोष। घोष का अर्थ क्या है, नाद या गूंज। अभी नाद का क्या अर्थ है साथियों, नाद का अर्थ होता है आवाज। क्या अर्थ होता है, आवाज। कई बार शब्द प्रयोग होगा आगे, ठीक है, तो घबराइएगा मत, इसका अर्थ मैंने शुरू में ही समझा दिया कि नाद का अर्थ होता है आवाज, ठीक है। तो पढ़ते हैं भाई, ठीक है भैया, पढ़ते हैं। तो वर्णों के उच्चारण में होने वाली ध्वनि की गूंज के आधार पर वर्णों के दो भेद हैं। क्या बोला जा रहा है कि वर्णों का उच्चारण करते समय करते समय जो ध्वनि उत्पन्न होती है, जो गूंज उत्पन्न होती है, उसी के आधार पर दो भेद हैं, ठीक है साथियों, घोष और घोष। क्या बोला गया, वर्णों के उच्चारण के समय ध्वनि की जो गूंज, ठीक है, ध्वनि की गूंज उत्पन्न होती है, उसी के आधार पर वर्णों के दो भेद हैं। साथियों ये याद कर लीजिएगा, ध्वनि की गूंज के आधार पर वर्णों के दो भेद हैं, कौन कौन से, घोष और अघोष। पहला है घोष, जिसे सघोष भी बोला जाता है, ठीक है। तो ये घबरा मत जाइएगा कि सघोष है तो कोई और ही होगा, नहीं, घोष को सघोष भी बोला जाता है। तो नाद, नाद का अर्थ मैंने क्या बताया अभी, आवाज। तो इसको ऐसे पढ़ते हैं, आवाज की दृष्टि से जिन व्यंजन वर्णों के उच्चारण में स्वर तंत्रियां झंकृत होती हैं वे घोष कहलाते हैं। अभी साथ ही स्वर तंत्रियां क्या है, गले में, ठीक है, जब भी हम उच्चारण करते हैं तो गले की जो स्वर तंत्रियां हैं, जो कोशिकाएं हैं, तंत्र तंत्रिकाएं हैं, वो आपस में झंकृत होती हैं, मतलब कांपती हैं। झंकृत, झंकृत का मतलब जहाँ पर कांपती हैं, ठीक है। तो आवाज़ की दृष्टि से अगर देखा जाए, जिन व्यंजन वर्णों का उच्चारण किया जाता है उससे क्या होता है, स्वर तंत्रियाँ झंकृत होती हैं। क्या होता है, झंकृत होती है, कांपती हैं, वे क्या है, घोष व्यंजन कहे जाते हैं, ठीक है साथियों। और आगे क्या लिखा गया है दूसरे शब्दों में, आसान परिभाषा भी साथियों लेकर आया हूँ। देखिए, जिन वर्णों के उच्चारण में गले के कंपन से गूंज उत्पन्न होती है, जब गूंज होती है उन्हें घोष या सघोष कहा जाता है। अभी आपको पता ही है घोष व्यंजन प्रत्येक वर्ण में अगर हम देखें तो आखिरी तीन, जैसे आखिरी तीन ग, घ, य, ज, य य, ठीक है, ड ड, ण, द, ध, न, ठीक है, ऐसे प्रत्येक वर्ण का जो आखिरी तीन व्यंजन होंगे, ठीक है, वो कौन से होंगे? वो सघोष होंगे। इसके अतिरिक्त क्या कहा जा रहा है कि अंतस्थ व्यंजन, ठीक है, अंतस्थ व्यंजन जो हैं य र ल व, य र ल व, वो भी घोष में आते हैं। साथियों लिख लीजिए, जे जे अक्सर परीक्षाओं में प्रश्न आते हैं कि अंतस्थ व्यंजन घोष हैं या अघोष हैं, तो साथियों जे घोष हैं, साथ में इसको सघोष भी बोल सकते हैं। सभी स्वर घोष हैं, ये भी लिख लीजिए। जितने भी जितने भी स्वर हैं वो भी घोष हैं। ये नई जानकारी मैं आपको दे रहा हूँ, जितने भी स्वर हैं वो सारे के सारे घोष हैं, ठीक है। तो साथियों अभी देख लीजिए जो घोष व्यंजन है प्रत्येक वर्ग के आखिरी तीन, ठीक है, जे वाले आखिरी तीन, ये चार आ गए इसमें, क्योंकि हमने आपको बता दूं कि पहले से ही सात व्यंजन थे, तो आखिरी तीन, प्रत्येक वर्ण के आखिरी तीन, और जो अंतस्थ जो हैं सारे के सारे आ गए। अंतस्थ में सारे के सारे व्यंजन जो हैं वो आ जाएंगे, ठीक है, घोष में। और सारे के सारे जो स्वर हैं वो तो मैं आप पहले बता चुका हूँ, वो घोष में ही आएंगे। आगे भी साथियों पढ़ लेते हैं, अंतिम पंक्ति रह गई थी घोष से संबंधित। तो घोष ध्वनियों में उच्चारण में या घोष ध्वनियों के उच्चारण में स्वर तंत्रियां आपस में मिल जाती हैं और वायु धक्का देते हुए बाहर निकलती है, फलतः मतलब परिणाम स्वरूप तभी कंपन पैदा होता है, तभी झंकृति जो है पैदा होती है। क्या बोला जा रहा है कि घोष ध्वनियाँ जब भी हम उच्चारण करते हैं, जब भी हम प्रत्येक वर्ण के प्रत्येक वर्ग का आखिरी तीन व्यंजन का उच्चारण करते हैं तो क्या होता है, स्वर तंत्रियां आपस में मिल जाती हैं, बाजू जो है धक्का देते हुए बाहर निकलती है, तो परिणाम स्वरूप क्या होता है, कंपन पैदा होती है, ठीक है। जी प्रत्येक वर्ग का आखिरी तीन वर्ण, इसके अतिरिक्त अंतस्थ व्यंजन और सभी घोष जो हैं, ठीक है, सभी स्वर जो हैं घोष हैं, ठीक है। तो ये जानकारी आप लिख लीजिए, याद कर लीजिए, कभी नहीं भूलना है साथियों। साथियों अगला जो विकल्प है वो है सघोष, माफ करिएगा अघोष, ठीक है। अघोष जो है वो सघोष या घोष का विपरीत है, विलोम है। अभी क्या है, नाद का अर्थ मैंने क्या समझाया, आवाज। आवाज की दृष्टि से जिन व्यंजन वर्णों के उच्चारण में स्वर तंत्रियां झंकृत नहीं होती हैं, बिल्कुल उल्टा कहा कह दिया गया है। घोष में स्वर तंत्रियां वर्णों का उच्चारण करते समय झंकृत होती थी, इसमें क्या लिखा गया, नहीं होती हैं, वे अघोष कहलाते हैं। दूसरे शब्दों में दूसरे शब्दों में जिन वर्णों के उच्चारण में गले में कंपन नहीं होता उन्हें अघोष कहते हैं। आसान परिभाषा भी साथियों साथ में लेकर आया हूँ, ठीक है। आगे क्या कहा जा रहा है कि जैसे क, ख, च, छ, ट, ठ, त, थ, प, फ वर्ग के पहले दो वर्ण, प्रत्येक वर्ग के पहले दो वर्ण। आगे श, श आगे षटकोण वाला श, फिर स, ये क्या है? अघोष है, ठीक है, ये भी अघोष। अभी आप सोचोगे कि ह जो ऊष्मीय व्यंजन है उसे क्यों छोड़ दिया, तो साथियों जो ह है वो ऊपर मैंने नहीं बताया, माफ करेगा। ह जो है इसको आप घोष में ही रखेंगे, ठीक है, ये घोष में ही आएगा या सघोष दोनों ही लिख सकते हैं, घोष में रखेंगे ह को। बाकी तीन जो हैं ऊष्म व्यंजन श, स, स, ठीक है, ये व्यंजन हम रखेंगे अघोष में, ठीक है। और पहला और दूसरा वर्ण प्रत्येक वर्ग का, ठीक है, इसको भी रखेंगे। प्रत्येक वर्ग मतलब क, क वर्ग से लेकर प वर्ग तक, उस, उसमें जो पहले दो वर्ण हैं व्यंजन है क, ख, च, छ, ट, ठ, त, थ, प, फ, वो भी अघोष हैं, ठीक है। और ह जो है वो उसको हम रखेंगे घोष में, ठीक है। कंफ्यूजन क्लियर, कंफ्यूजन होना नहीं चाहिए साथियों, चित्त को रिलैक्स करके पढ़िएगा। और भैया पास होना है सभी ने, ठीक है, मेरिट लिस्ट में आना है, तो पंद्रह नंबर की जो व्याकरण है वो हमारे ऊपर छोड़ दीजिए भाई, हम करवा देंगे आपको। वीडियो थोड़ा लंबा बन जाएगा, लेकिन आपके लिए जब वीडियो बनाना बहुत आवश्यक भी था। बहुत सारी कन्फ्यूज़न जो है अक्सर बच्चों को आ रही है, ठीक है। हम प्रश्न उत्तर भी अपने Teligram पेज पर छोड़ रहे हैं काफ़ी ज़्यादा बच्चों को, लेकिन काफ़ी सारे बच्चे प्रश्न अभी भी गलत कर रहे हैं, तो ये वीडियो के बाद कोई गलत गलत ना करे, कॉपी पेन लेकर बैठिएगा, अच्छी प्रकार से नोट्स बना लीजिए वीडियो से, ठीक है। तो संयुक्त व्यंजन, अभी संयुक्त व्यंजनों को भी पढ़ लेते हैं जल्दी से। जो व्यंजन दो या दो से अधिक व्यंजनों के मेल से बनते हैं, सबको आता होगा ये वाला, वे संयुक्त व्यंजन कहलाते हैं। दूसरे शब्दों में, आसान शब्दों में कहूँ क्यों कहूँ तो क्या कहा जा रहा है कि वर्णमाला में ऐसे व्यंजन वर्ण जो दो अक्षरों को मिलाकर बनाए गए वे संयुक्त व्यंजन कहलाते हैं, ठीक है। ये संख्या में चार होते हैं, ठीक है, तो संख्या में चार हैं। तो साथियों चार संयुक्त व्यंजन है, क्ष, त्र, ज्ञ, श्र। लेकिन साथियों आपको बता देता हूँ, संयुक्त व्यंजन आप विद्यालय लिखते हैं ना, विद्यालय, माफ़ करिएगा क डाल दिया मैंने, विद्यालय लिखते हैं तो विद्यालय में जो ध आता है ये वाला, ये वाला, तो ये भी एक प्रकार का संयुक्त ही है, ठीक है। अभी हालांकि हिंदी के मानकीकरण की जो नई रिपोर्ट आई है उसमें कहा कहा गया है कि जी इसका प्रयोग नहीं करना है, इसकी जगह ये वाला प्रयोग करना है, ठीक है। ये जो संयुक्त अक्षर है इसका प्रयोग करना है, ठीक है, जिसको द्वित भी कहा जाता है, माफ़ करके इसको द्वित नहीं कहा जाता है, ठीक है। तो ये बाद में समझाता हूँ आपको। तो इसका प्रयोग भी हालांकि किया जाता रहा है ये वाला, ठीक है, तो घबराइएगा नहीं, इसको भी हम करवा देंगे। इसको भी आप रख लीजिए कि संख्या में ये पाँच हैं, हालांकि कहीं कहीं प्रयोग आज भी हो रहा है, ले, लेकिन नई मानकीकरण जो रिपोर्ट आई उसमें कह दिया गया है कि इसका प्रयोग नहीं करना द का। तो साथियों कोई बात नहीं। किशोर हालांकि जब क्ष, साथियों आपको बता दें, जैसे मैंने ये लिखा क्षेत्र, इसको कई बच्चे या कई साथी हमारे क्षेत्र ही पढ़ेंगे, जैसे मैंने पढ़ दिया क्षेत्र, लेकिन नहीं, जब ये क्ष का प्रयोग पहले स्थान पर होगा तो इसको हमने क्षेत्र पढ़ना है, ठीक है। यदि बीच में कहीं आ जाए, मतलब जैसे कि बीच में शब्द है कोई, जैसे मैं पक्ष लिखूं, पक्ष, ठीक है, तो ये जहाँ पर क्ष पढ़ा जाएगा, लेकिन जब पहले प्रयोग होगा यही व्यंजन तो श, ठीक है। आगे पढ़ते हैं साथियों, तो आपको तो पता ही होगा कि किन किन व्यंजनों से ये बनते हैं। जैसे क्ष है तो क के नीचे हलंत, माफ़ करेगा साथी, क्ष षटकोण के नीचे भी हलंत आना था, ये ठीक कर लीजिएगा। इस प्रकार से आगे शब्द बन जाते हैं, ठीक है। त्र ये भी आपको पता होगा, इसको भी लिख लीजिए। ज्ञ साथियों, ज्ञ साथियों आपको पता होना चाहिए कि आज भी मूल संस्कृत भाषा में जो ज्ञ हम पढ़ते हैं ना, ज्ञान के लिए ज्ञान शब्द का प्रयोग करते हैं जब भी, तो ज्ञ, जे वाला ज्ञ, लेकिन साथियों इसका उच्चारण हम गलत करते हैं, ठीक है। आपको हम बता देते हैं ज्ञ का उच्चारण हम गलत करते हैं, ठीक है। तो आप यदि आपने वो पुरस्कार का नाम पढ़ा होगा ज्ञानपीठ पुरस्कार, ठीक है, इंग्लिश में यदि आप उसका उच्चारण पढ़ेंगे ना, इंग्लिश में जब लिखा होता है तो क्या लिखा होता है, ज्ञानपीठ लिखा होता है। हम थोड़ा सा भटक रहे हैं साथियों, मैं जल्दी से करवा दूंगा आपको, टेंशन मत लीजिएगा, लेकिन ये भी पढ़ाना आवश्यक है। तो ज्ञानपीठ को इंग्लिश में लिखा जाता है ज्ञानपीठ। क्यों लिखा जाता है? क्योंकि आज भी मूल संस्कृत में ज्ञ को जन पढ़ा जाता है। क्या क्या पढ़ा जाता है? जन पढ़ा जाता है, ठीक है। तो ये मत घबरा जाइएगा साथियों, मैं जो अभी लिख रहा हूँ बिल्कुल सही है। तो इसको कई लोग आज भी, मतलब मूल संस्कृत के जो ज्ञाता है उसको आज भी जन पढ़ते हैं। तो इसीलिए यदि आप देखें तो दो वर्णों से मिलकर जो बना हुआ है जी, ज फिर य, ठीक है, फिर आगे य, ठीक है, तब जाकर बना ज्ञ। लेकिन इसको जन आज भी कई लोग पढ़ते हैं, लेकिन आज हिंदी में इसका जो रूप है वो ज्ञ की तरह पढ़ा जा रहा है। आगे साथियों, श्र, श शलगम वाला हलंत नीचे र, तो ऐसे बना श्र, ठीक है साथियों, तो जो आपको पता ही होगा। आगे साथियों कुछ और पढ़ लेते हैं। कुछ लोग ज और ण को ज्ञ ऐसे पढ़ते हैं, ठीक है, ऐसे भी कई लोग उच्चारण करते हैं, वो भी सही है, लेकिन ज्ञ उच्चारण सही है, ठीक है। संयुक्त व्यंजन में पहला व्यंजन, संयुक्त व्यंजन में पहला व्यंजन स्वर रहित और तथा दूसरा व्यंजन स्वर सहित होता है, ठीक है। क्या कहा गया है कि संयुक्त व्यंजन में पहला व्यंजन स्वर रहित और दूसरा व्यंजन स्वर सहित होता है, ठीक है। आगे साथ ही द्वित्व, अभी ये पढ़ा है आपने कभी द्वित्व वाला, ये भी पता होगा। यदि आपने शब्द बिल्ली पढ़ा है ना, बिल्ली लिखते होंगे कई बार, तो यही है द्वित्व। इसको पढ़ लेते हैं। जब शब्द में एक ही वर्ण दो मिलकर या एक ही शब्द दो बार मिलकर प्रयुक्त हो तब उसे द्वित्व व्यंजन कहते हैं। क्या कहा गया है कि जब एक, जब शब्द में एक ही वर्ण दो बार मिलकर प्रयुक्त हो तब उसे द्वित्व कहते हैं, ठीक है। तो एक ही वर्ण साथियों, एक ही वर्ण कहा गया है, ठीक है, एक ही वर्ण जब दो बार मिलकर प्रयुक्त हो, जैसे पक्का शब्द है जहां पर, है ना। पहला क जो है वो क्या आएगा, वो स्वर रहित आएगा, और दूसरा क्या है, दूसरा स्वर सहित आएगा, तब जाकर द्वित्व की परिस्थिति उत्पन्न होती है, ठीक है। नीचे यही कहा गया है कि पहला व्यंजन स्वर स्वर रहित आएगा और दूसरा व्यंजन स्वर सहित आएगा। इसको ज़्यादा डीपली नहीं समझते हैं क्योंकि हमने अभी मॉक टेस्ट भी आपको देना है। तो साथियों संयुक्त अक्षर, अभी संयुक्त अक्षर क्या है साथियों उसको भी पढ़ लेते हैं। द्वित समझा दिया, संयुक्त संयुक्त व्यंजन समझा दिया, अभी संयुक्त अक्षर समझ लीजिए। जब एक स्वर रहित व्यंजन, जब एक स्वर रहित व्यंजन अन्य स्वर सहित व्यंजन से मिलता है, जब एक स्वर रहित व्यंजन अन्य स्वर सहित व्यंजन से मिलता है तब संयुक्त अक्षर कहा जाता है। तो ये देख लीजिए, अगर स के नीचे हलंत है तो समझ लीजिए कि इसमें स्वर नहीं है, ये स्वर रहित है, ठीक है। यदि क के नीचे हलंत है तो समझ लीजिए कि इसमें स्वर नहीं है। यदि स स्व स्वाद लिखा है ना, तो साथ ही इसमें यदि हलंत है तो इसमें स्वर नहीं है, इसलिए इसको स आधा लिखा जाता है, ठीक है। यदि इसमें यदि देख लीजिए, ये भी देख लीजिए कि यदि इसमें हलंत है तो इसमें स्वर नहीं है, ठीक है साथियों। आगे क्या लिखा गया, जहाँ दो अलग अलग व्यंजन मिलकर कोई नया व्यंजन नहीं बनाते हैं, ठीक है। तो इस प्रकार से ये वीडियो हुई साथियों। अभी हम आपको मॉक टेस्ट देंगे। तो साथियों ये सभी टॉपिक जो है हमने क्लियर करवा दिए, घोष, महाप्राण, अघोष और अल्पप्राण सभी करवा दिए हमने। संयुक्त अक्षर, संयुक्त व्यंजन, द्वित्व क्या है वो भी समझा दिया। तो वीडियो कैसी लग रही है ज़रूर लाइक करिएगा यदि आपको अच्छी लग रही है तो, ठीक है। तो वीडियो अधिक शेयर भी करिएगा अपने साथियों के साथ। तो साथियों वीडियो थोड़ा लंबा इसलिए हो गया क्योंकि हम नहीं चाहते कि इसको दो भागों में विभाजित करा जाए और अगली अगली वीडियो का आप प्रतीक्षा करते रहें, क्योंकि हम भी इस वक्त तैयारी कर रहे हैं नेट की परीक्षा की, तो हम भी टाइम निकाल नहीं पा रहे हैं। तो आपके लिए ये वीडियो एक ही झटके में समाप्त करेंगे। तो साथियों मॉक टेस्ट जो है आपके लिए ला रहे हैं। मॉक टेस्ट में दस प्रश्न होंगे। पहला प्रश्न है, कंठ, तालु, मूर्धा आदि ध्वनियाँ किस वर्गीकरण में आती हैं? स्थान के आधार पर, प्रयत्न के आधार पर, श्वास के वायु के आधार पर या स्वर तंत्री के कंपन के आधार पर। साथ ही जो सारे के सारा टेस्ट जो है आपको होमवर्क दे रहा हूँ मैं, ठीक है। मैं कोई उत्तर नहीं दूंगा, आप वीडियो देखिए शुरू से अंत तक। मॉक टेस्ट देना है तो जाके कमेंट सेक्शन में सभी उत्तर लिख दीजिए, जिसके आंसर सबसे अधिक सही होंगे उसको हम पिन कर देंगे, सबसे उत्तर उसका ही ऊपर लहराएगा, ठीक है। तो उस उत्तर साथियों दीजिएगा, चार विकल्प आपके सामने हैं। अगले प्रश्न पर चलते हैं। अल्प प्राण, महाप्राण, घोष और सघोष। क्या कहा गया है? अल्प प्राण, महाप्राण, सघोष या घोष और अघोष आदि व्यंजन हैं। उत्पत्ति के आधार पर हैं, स्थान स्थान के आधार पर हैं, प्रयत्न के आधार पर हैं, या इनमें से कोई नहीं। तो साथियों इसका उत्तर भी दे दीजिएगा, क्योंकि हमने अभी अभी इसको दो पाँच छः मिनट पहले ही इस वीडियो के समझाया है। यदि आपने वीडियो पूरा देखा हो तो आपको पता चल जाएगा कि स्थान के आधार पर है, प्रयत्न के आधार पर हैं या उत्पत्ति के आधार पर हैं। ठीक है, अभी तीसरा जो प्रश्न है इसको पढ़ लेते हैं साथियों, थोड़ा थोड़ा सा छोटा कर लेते हैं वीडियो स्क्रीन को। जी हाँ, अभी फिर बैठ गया। तीसरा प्रश्न है, तीसरा प्रश्न क्या है? व्यंजनों के नीचे जब एक तिरछी रेखा, हलंत की बात हो रही साथियों, जब एक तिरछी रेखा लगाई जाए तब उसे हलंत कहते हैं, ये तो हमें मालूम है। इसका प्रयोग क्यों होता है? साथियों बहुत इंटरेस्टिंग प्रश्न है, ऐसे प्रश्न परीक्षाओं में पूछे जाते हैं, इसीलिए तो हम लाए हैं भाई। तो क्यों किया जाता है? सारे के सारे विकल्प पढ़िएगा। अगर आपको लगता है सारे विकल्प सही हैं तो पांचवा लगा दीजिए। पांच इसमें साथियों पांच मैं लेकर आया हूँ विकल्प, ठीक है। तो यदि आपको लगता है पहला सही है तो पहला लगा दीजिएगा, दूसरा सही है तो दूसरा लगा दीजिएगा, बाकी आपके ऊपर छोड़ते हैं कि आप क्या सोचते हैं। चौथा प्रश्न, य र, य ल र व, ठीक है, यहाँ पर य र ल व आना था, जहाँ पर ल दूसरे स्थान पर आ गया मेरे ख्याल से, तो कोई बात नहीं साथियों, कोई बात नहीं। तो व्यंजन जो हैं, ये क्या व्यंजन है? घोष है, अघोष है, अल्पप्राण है, महाप्राण है। साथियों ये आपको होमवर्क है, अभी हमने किया, थोड़ी देर पहले ही हमने किया है, ये आपके ऊपर छोड़ देते हैं। ह व्यंजन अभी दो मिनट पहले ही मैंने बताया है, ठीक है। तो ये भी आपको प्रश्न मैं दे रहा हूँ होमवर्क के लिए। छठा प्रश्न है, कौन से व्यंजन संस्कृत में नहीं है? साथियों ये रिसर्च के लिए प्रश्न मैं आपको दे रहा हूँ, क्योंकि ये मैंने नहीं समझाया है। कौन से व्यंजन संस्कृत भाषा में नहीं है? अभी संस्कृत के लिए जो लिपि प्रयोग की जाती है वो भी देवनागरी लिपि है, हिंदी के लिए जो लिपि प्रयोग की जाती है वो भी देवनागरी लिपि है। लेकिन साथियों आपको बता देता हूँ कि इसमें दो व्यंजन ऐसे हैं जो संस्कृत में प्रयोग ही नहीं होते हैं, ठीक है। तो अभी ये रिसर्च का विषय है, आप रिसर्च करेंगे ना साथियों, खुद सीखेंगे तभी तो आएगा, ठीक है। जी आपको सर्च करने के लिए मतलब कहीं गूगल करिए, किताबें खंगालिए, कहीं से भी ढूंढिए, वैसे गूगल करने से मिल जाएगा आपको, ठीक है। आगे साथियों सातवां प्रश्न है, श स स ह, तो आदि व्यंजन है, मतलब ऊष्म व्यंजन क्या है? अल्पप्राण है, महाप्राण है, पहला या दूसरा दोनों हैं, या फिर इनमें से कोई नहीं। उत्तर दीजिएगा साथियों, जरूर उत्तर दीजिएगा, प्रतीक्षा करूंगा बेसब्री से मैं, क्योंकि हमने बहुत सारे प्रश्न पूछे हुए हैं पहले की वीडियो में भी, वो उत्तर आज तक नहीं मिले हैं। फिर मैं सोचता हूँ कि चलो कोई बात नहीं, देंगे हमारे साथी, जरूर उत्तर देंगे। साथियों आठवां प्रश्न है, कौन सी परिभाषा सही नहीं है? चार परिभाषाएं दी गई हैं, किससे संबंधित दी गई हैं? ये दी गई हैं घोष से संबंधित दी गई हैं या अघोष के संबंधित, ठीक है। जो श्वास वायु के आधार पर जो वर्ण वेद हैं, ठीक है, उसी के आधार पर ये परिभाषाएं साथियों दी गई हैं। महाप्राण, अल्पप्राण, घोष, अघोष, चारों के आधार पर जो परिभाषाएं हैं, लेकिन कौन सी सही नहीं है चुनिएगा और जो सही है उसको याद कर लीजिएगा, जो कौन सी सही नहीं है। ऐसे प्रश्न साथियों परीक्षा में आते हैं भटकाने के लिए। नौवां प्रश्न, निम्नलिखित कौन सा मत गलत है? साथियों विकल्प इसलिए नहीं पढ़ रहा हूँ क्योंकि वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा, लेकिन ये प्रश्न आपको मैं जरूर दिखा रहा हूँ, बाकी पॉज करके वीडियो इसका उत्तर जरूर दीजिएगा, पॉज कर लीजिए आप, उत्तर विकल्प पढ़ लीजिए। कौन सा मत गलत है, ठीक है, तो कौन सा मत गलत है, चार विकल्प दिए गए हैं साथियों, कौन सा आपको गलत लग रहा है जरूर पढ़िएगा, उत्तर जरूर दीजिएगा। आज का हमारा अंतिम प्रश्न है, कौन सा मत गलत है, मतलब जो हमारे संयुक्त व्यंजन हैं, कौन सा विकल्प जहाँ पर उसके आधार पर गलत है। तो विकल्प गलत आपने चुनना है, क्योंकि संयुक्त व्यंजन जिस प्रकार से दो या दो से अधिक ध्वनियों से वर्णों से मिलकर बनते हैं, इसमें बताया गया है कि एक पॉइंट जो है गलत है, बाकी तीन सही हैं। तो साथियों कैसी लगी वीडियो आपको, होमवर्क आपको मैंने दिया, होमवर्क साथियों प्लीज़ जाकर करिए कमेंट सेक्शन में। अगर किसी ने उत्तर सभी उत्तर सही दे दिए हैं तब भी कोई बात नहीं, अपना उत्तर दीजिए, चाहे गलत ही हो साथियों, कोई बात नहीं होता है, क्योंकि गलतियों से ही इंसान सीखता है। हम क्या करते हैं, दूसरों की देखा देखी में अपना रिप्रेजेंट, अपना जो परफॉर्मेंस है वो दूसरों के सामने लाते ही नहीं कि हाँ दूसरा हो सकता है गलत। साथियों मैं बहुत गलतियाँ करता हूँ, आज भी गलतियाँ करता हूँ, ठीक है। जब भी मैं अपने Teligram में जाकर कोई प्रश्न गलत बोल देता हूँ ना, जब उसका विकल्प गलत हो जाता है, मैं गलत चुनाव कर देता हूँ, तो मैं आप बाकायदा माफ़ी मांगता हूँ कि ये मैंने गलत करवा दिया, ठीक है। तो कन्फ्यूज़न नहीं रखना है, चित्त को रिलैक्स करिए भैया जी। और जितनी भी बहनें हमारी इस वीडियो को देख रही हैं, प्लीज़ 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 सपोर्ट करें इस वीडियो को, और सारे कन्फ्यूज़न जो है क्लियर कर लीजिए भाई। अभी घोष अघोष अल्पप्राण महाप्राण से संबंधित, और कौन सी बुक आपको पढ़नी चाहिए ये बताना मैं भूल गया। एनसीईआरटी की कोई भी व्याकरण की पुस्तक जो छठी से लेकर दसवीं तक की हो, उसमें आपको सारा सिलेबस मिल जाएगा साथियों। कोई भी एनसीईआरटी की पुस्तक ले लो, ठीक है। ज़्यादातर एनसीईआरटी को मैं प्रेफर करता हूँ, क्योंकि बाकी जो एडिशन आते हैं ना उसमें साथियों बहुत गलतियाँ हैं। मैंने बहुत सारी पुस्तकें खरीदी, स्वर्ण की खरीदी, अरिहंत की खरीदी, बहुत सारी गलतियाँ उसके एडिशन में आ जाती है। लेकिन एनसीईआरटी की कोई भी व्याकरण की पुस्तक ले लो आप, आप धोखा नहीं खाओगे, ठीक है। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक अपना ध्यान रखिए, धन्यवाद। और वीडियो पूरी देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। अपना सुरक्षित रहें और वीडियो लाइक कमेंट शेयर जरूर करवाइएगा यदि आपको अच्छी लगी है तो। ऑल the best आपकी परीक्षाओं के लिए।